Horror comedy film Bhul Bhulaiyaa 3 का टीजर हाल ही में रिलीज हुआ है, जिसमें विद्या बालन का किरदार मंजुलिका और कार्तिक आर्यन का रूह बाबा के रूप में शानदार दिखा है। हालाँकि मेकर्स ने माधुरी दीक्षित और तृप्ति डिमरी के लुक को अभी तक रिवील नहीं किया है। कार्तिक आर्यन ने टीजर को सोशल मीडिया पर शेयर करते हुए लिखा, क्या लगा कहानी खत्म हो गई? रूह बाबा वर्सेस मंजुलिका इस दिवाली। टीजर को देखने के बाद दर्शकों का उत्साह बढ़ गया है। कई यूजर्स ने अपनी प्रतिक्रिया दी है। एक यूजर ने लिखा, विद्या बालन ने कमाल की एक्टिंग की है। टीजर में उनका छोटा सा सीन मजेदार है। हमारी ओरिजिनल मंजुलिका वापस आ गई, वो भी तीन गुना शक्ति के साथ। दूसरे ने कहा, ये तो टीजर है, फिल्म तो अभी बाकी है। मजा आ गया। वहीं एक अन्य यूजर ने माधुरी दीक्षित के लुक पर सवाल उठाते हुए लिखा, इतना सस्पेंस, एक झलक तो दिखा दो रे बाबा। कुल मिलाकर टीजर ने दर्शकों के बीच उत्साह और जिज्ञासा पैदा कर दी है।